Hello Senior KG Class Students, Welcome back to the class. कैसे हैं सब? सबने अपना Sunday enjoy किया ममी पापा के साथ? खूब मस्ती करी? Very good. हाउस में रहो, हांस वाश करो, बाहर नहीं जाना है, बाहर जाना है तो अपना मास्क लगा के जाओ. आज क्या डे है? Today is Monday. हमारी week स्टार्ट हो गया. week कौन से डे से स्टार्ट हो जाता है? Monday से. तो क्या डे है आज? Monday. मेरे साथ बोलो एक बार. Monday. और डेट क्या है? Date है 6th July 2020. क्या डेट है? 6th July 2020. Very good. आज हमने क्या करना है? आज हम करेंगे हिंदी की next line. क्या हमने? Very good. आज दूसरी line स्टार्ट करते हैं. देखो ध्यान से. कैसे लिखना है? पहला जो अक्षर है वो है च. ऐसे बनाया हमने line की. ऐसे round. फिर उसको उपर ले गए. ठीक है? च. च से चमच. समच आया? ऐसे line. फिर ऐसे round. फिर ऐसे च. च. च से त्वी के जैसे. और यहां से round करके उपर लेके गए. च से चाता. ओके? च. च. अभी ज. एक बार च. दुबार आपको मैं लिखके दिखाऊ हूँ. ऐसे line. round. राउंड. नीचे से उपर लेके गए. और ऐसे. च. ओके? वेरी गुड. ज. से चाता. अभी next कौन सा होता है अक्षर? ज. ज. से जहाज. ऐसे line कीची. ऐसे एक line. छोटी सी और round. ज. से यह है. ऐसा ही है. लेकिन different है. उल्टा है. ऐसे line. standing line. एक sleeping line. छोटी सी. और नीचे से ऐसे round. ज. ज. से जग. ज. से जहाज. ऐसे standing line. एक छोटी सी line. उसके साथ में sleeping. और नीचे से C के जैसे बना दिया. बन गया ज. ज. से जहाज. या ज. से ज. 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 अगला अक्षर है. ज. ऐसे E से Emily बनाते हैं. वैसे. चोटा. ऐसे round. ओके. फिर ऐसे line कीची. और एक standing line. ज. ज. से ज. ज. से ज. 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 से क्या होता है? ज. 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 एक बार फिर से ऐसे line सी. चोटी सी E. इमली वाली E. बनाई. फिर यहाँ से एक line sleeping. एक standing line. ज. ज. से ज. ज. से ज.ण. और लास्ट वाला अक्षर होता है न. न. खाली. standing line, चोटी सी sleeping line और C ऐसे standing line एक चोटी सी sleeping line और C न, न, खाली ठीक है? जह से चमच जह से चाता जह से जग जह से जंडा न, खाली ठीक है? बोल-बोल कर आप लिखो अभी आप ये new चीज लर्न कर रहे हो जितना आप जादा जोर-जोर से बोल कर लिखोगे जितना धीरे-धीरे करके neatly लिखोगे उतनी आपकी handwriting भी अच्छी होगी और आपको इमाइंड को भी समझाएगा कि आप कौन सा अक्षर लिख रहे हो ठीक है अभी आप big babies हो रहे हो ना इसलिए आपको जादा-जादा work भी मिल रहा है पर अच्छे से लिखना है ममी पापा को ट्रॉबल नहीं करना है ममी पापा को नहीं बोलना है मेरी ये भी line लिख दो मेरी two lines लिख दो मेरी three lines लिख दो खुद लिखो अच्छे से धीरे धीरे करके ओके ओके बाई